Tejasvini वो तो एक परवाज़ है, पुरज़ोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है जुबां, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, Tejasvini में आप सभी का स्वागत है। कुछ लोग लीक से हटकर चलते हैं, वो किसी स्टीरियोटाइप में नहीं फंसना चाहते, जिंदगी में अपना रास्ता खुद बनाते हैं। वो होते हैं बिल्कुल बिंदास और वो चाहते हैं कि जिंदगी की हर धड़कन को वो महसूस करें। ये जिंदगी छोटी सी है, इसमें जो भी सामने आता है उसे कर डालें। आज की हमारी Tejasvini भी कुछ ऐसी ही हैं, जो कि हैं एक जानी मानी comedian, environmentalist, corporate trainer, motivational speaker, athlete आदि आदि, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो आइए मुलाकात करते हैं हमारी आज की Tejasvini Vasu Primlani से। कभी-कभी एक ही शख्स में कई तरह की प्रतिभाएं देखने को मिलती हैं, लेकिन अलग-अलग एक दूसरे से बिल्कुल जुदा प्रतिभाओं के धनी बिरले ही होते हैं। Try athletics, environmentalist, inspirational speaker के साथ-साथ स्टैंड अप कॉमेडियन का अगर कोई एक नाम देना हो तो Vasu Primlani के अलावा कुछ और हो नहीं सकता। Vasu Primlani देश में ही नहीं विदेशों में भी एक जाना पहचाना नाम है। हास्य को महज हास्य तक ही सीमित ना रखने वाली वासु सही मायने में एक फेमिनिस्ट कॉमेडियन हैं और अपनी कॉमेडी के जरिए महिलाओं के शोषण और उनके साथ आए दिन घटते उत्पीड़न को सामने लाती हैं। पर्यावरण संरक्षण के लिए कटिबद्ध Vasu Primlani एथलेटिक्स में भी खासी दिलचस्पी रखती हैं और एथलेटिक्स की तीन विधाओं में महारत भी रखती हैं। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अनेक पुरस्कारों और नारी शक्ति पुरस्कार का सम्मान पाने वाली पहली महिला कॉमेडियन Vasu Primlani हैं हमारी आज की Tejasvini. तो आइए मुलाकात करते हैं जानी मानी कॉमेडियन, एनवायरमेंटलिस्ट और एटसेट्रा एटसेट्रा, जिनके साथ कई सारे तमगे जुड़े हुए हैं। Vasu Primlani हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है वासु जी।
Thank you.
देख के आपको लग नहीं रहा कि आप कॉमेडियन हैं, आप इतनी शांत क्यों हैं?
जी, मैं गंभीर तौर से कॉमेडियन हूँ, हास्यकार। अभी मैं आ, याद कर रही थी, ये नरेंद्र मोदी जी से मिली थी तो उनने पूछा था मेनका गांधी से कि ये कौन सा तुम्हारा गंभीर हास्यकार है, कोई हंसाओ इसे।
हम्म। <laughs> अच्छा।
पर आप नोट करेंगे कि जो लोग सोचते हैं कि हम हास्यकार हैं तो हम खुद हँसते हैं, ये सही नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये जैसे आप किताब पढ़ते हैं और उसको पसंद करते हैं, हम वैसे नहीं हैं, हम किताब लिखते हैं, पढ़ते हैं, तो हमें कॉमेडी में पीएचडी है।
हम्म।
आप सोचिए परेश रावल को आपने कभी उसे उन्हें मुस्कुराते देखा है कॉमेडी रोल में?
हम्म।
कभी आपने चार्ली चैपलिन को मुस्कुराते देखा है कॉमेडी रोल में?
हम्म।
हम नहीं मुस्कुराते।
पर आप तो स्टैंड अप कॉमेडियन हैं, तो आप मुस्कुराएँगे नहीं तो दूसरे कैसे मुस्कुराएँगे?
हाँ जी, हम आपको हंसाते हैं। नहीं नहीं, लोग हमारी हँसी पे नहीं हँसते हैं, जो हम कहते हैं और हमारे अंदाज पे हँसते हैं।
हम्म। क्या बात है,
हमारा जॉब है खुद रोना और दूसरों को हंसाना।
क्या बात है। लेकिन हम जानते हैं कि बहुत सारी महिला कॉमेडियंस हैं नहीं इस देश में, क्यों, क्यों ये अकाल है, क्यों ये कमी है?
जी। um, हर एक करियर में यहाँ पे एक पेट्रियार्की करके है कि अ, जो एक एक प्रोफेशन में ज़्यादा महिलाएँ नहीं मिलेंगी, जैसे इंजीनियरिंग में पायलट या you know अभी रिसेंटली उसमें आर्मी में हुई हैं,
हम्म। हम्म।
एयरफोर्स में हुई हैं, तो आ, वो तो है ही क्योंकि औरतों को वो अपॉर्चुनिटी नहीं दी गई।
हम्म।
आ, और स्टैंड अप कॉमेडी में सबसे कम, क्योंकि कई बार लोग आते हैं मेरे शो में और कहते हैं मेरे को तो समझ ही नहीं आता कि लड़की क्या बोलेगी, क्या हंसाएगी।
हम्म।
मेरे खुद दोस्त ने मेरे को बोला एक बार, कहता है मेरे को तो ए, बुला तो दिया तुमने, मैं आ भी गया, मेरे को समझ नहीं आया, मेरे मेरी पत्नी क्या बोलती है समझ नहीं आता, तुम लोग क्या बोलोगे, मेरे को क्या समझ आएगा, क्या हंसूंगा।
अच्छा। हम्म। हाँ।
तो उसने मेरे को टेक्स्ट करके भेजा था, चार कहता है सुबह के चार बजे मैं अभी भी हंस रहा हूँ।
<laughs> क्या बात है। तो ये बताइए कि ये जो कॉमेडी का जो एक कीड़ा है वो कब से लग गया आपको? मतलब कब से आपको लगा कि मैं ऐसा कुछ कर लूं?
जी, हम सबके पास सेंस ऑफ ह्यूमर तो होता ही है ज़्यादातर, और मेरे माता पिता के पास ख़ास तौर के आ, करके।
हम्म, हम्म। हम्म।
मेरे पापा आ, मेरे लिए किताबें छोड़ते थे पढ़ने के लिए, तो एक बार मेरे लिए किताब छोड़ी encyclopedia of murders and murderers, खूनियों के खून और खूनियों खूनियों के बारे में और खून के बारे में किताब थी, तो वो छोड़ दी मेरे लिए पढ़ने के लिए।
हम्म। अच्छा।
पता नहीं कैसे पिता हैं जो अपनी बेटी को ऐसी किताबें पढ़ाते हैं, पर मेरे पिता ऐसे हैं।
हम्म।
तो मैं पढ़ रही थी तो मेरे पीछे आए छुरी लेके और मेरी गर्दन पे लगा दी कि मैं तुम्हारा खून करूँगा।
ओहो।
तो मैंने कहा मम्मा, तो कहते अच्छा ठीक है, अगर अपनी माँ का नाम लोगे तो मैं तुम्हारा खून नहीं करूँगा। और फिर जाते जाते कहते हैं I am so kind. तो ऐसे हैं वो, मजाक करते रहते हैं मेरे साथ, मम्मा भी मेरे साथ मजाक करती रहती हैं। एक बार कह रही थी कि हमारी ये जो पड़ोसी की लड़की है बहुत प्यारी है, उसमें इतने संस्कार है, रिस्पेक्ट फॉर एल्डर्स है, इतने अच्छे कपड़े पहनती है।
हम्म।
मैंने कहा मम्मा मुझ में कौन सी अच्छी खूबियाँ हैं?
हम्म।
मेरी मम्मा ने मेरी तरफ देखा, कहती हैं तुम्हारे में कोई खूबी है ही नहीं।
हम्म।
And I was like माँ you can't, she is like अब तुम्हें थोड़ा ना बताऊंगी, your head your head will get big. So from my parents they encourage that.
hmm. आहा। तो ये, ये क्या कॉमेडी का क्या कोई मतलब उसका कोई प्रोफेशनल एस्पेक्ट जो है वो कितना स्ट्रांग है? क्योंकि कई बार तो लोग कहते हैं कि हमारे यहाँ बहुत अलग तरह का ह्यूमर चलता है, जैसा जिस तरह के ह्यूमर की आप बात कर रही हैं ये चलता ही नहीं है।
इवन आप टेलीविज़न भी उठा के देख लें तो बहुत अलग किस्म का ह्यूमर है। तो ये आप जो ह्यूमर करती हैं, जिस ह्यूमर में विश्वास रखती हैं, वो कितना चलता है?
जी। जी, काफ़ी चलता है। इंडियंस आर वेरी इंटेलिजेंट. बस टीवी में सोचा जाता है कि हम इतने भाई सोफिस्टिकेटेड नहीं हैं, असल में है।
हम्म।
जो गरीब से गरीब है, रिक्शे वाला है, वो समझेगा हमारे जोक्स, आप मौका दीजिए।
हम्म।
और टीवी में थोड़ा डम डाउन करके ऐसा रहता है कि वो सिंपल सिंपल बता दो, किसी को खड़ा करा दो कि बीच बीच में शो में हंसे तो लोगों को पता चले कि अब हंसना चाहिए मुझे।
हम्म।
बट है इंडियंस एक मेरी एक यूके से आई थी कमेडियन, उनने कहा Indians are like the British, वो उनका वही सेंस ऑफ ह्यूमर है, सिर्फ इंटेलिजेंस थोड़ा बढ़ के है, ऐसा बोला।
हम्म। जी। अच्छा, ये जो फूहड़ता है ह्यूमर के नाम पे, कॉमेडी के नाम पे, जो अश्लीलता है, डबल मीनिंग है, इसको आप किस तरह से देखते हैं?
जी। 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 जी।
क्या आपको लगता है कि ह्यूमर में ये सब चलता है या चलना चाहिए, या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं एक सीमा रेखा होनी चाहिए?
जी जी। सो थोड़ा डबल मीनिंग तो हम हर चीज़ में करेंगे, वही जोक होता है। जोक वो चीज़ है जो हम आपके हाथ, आपका दामन पकड़, आप हमारा दामन पकड़िए, हम साथ साथ लेंगे और सडनली हम कुछ और कह देंगे जो आपने उसको उसका अनुमान नहीं लगाया था, उसको एक जोक कहते हैं।
हम्म।
टेक्निकली इंजीनियरिंग के हिसाब से इसे जोक कहते हैं।
हम्म।
बट ये ये कहते हुए एक सीमा होती है, वो सीमा होती है प्रोप्राइटी की। एक तो जो एमेच्योर कॉमिक्स होते हैं, जो शुरुआत में जैसे नए लड़के हैं, युवा हैं, तो वही बोलेंगे जो उनके दिमाग में है, और उनके दिमाग में है लड़कियां, और ऐसा दिमाग, ऐसा एटीट्यूड लेके रहती है, हर लड़की उन्हें मना ही करती है।
हम्म।
तो फिर वो कहते हैं कि भाई लड़कियां ये अच्छी नहीं होती, तो उनका सारा सेट यही रहता है कि उनका दिमाग कहाँ जा रहा है। पर जो प्रोफेशनल कॉमिक है, जो प्रोफेशनल कॉमेडियन है, हम किसी चीज़ के बारे में भी जोक बना सकते हैं।
जैसे?
जैसे अभी एक हैं ये अभिषेक उपमन्यु, उनने एक ये एक जोक किया था, विंड पाइप है, उनका एक आर्ग्यूमेंट हुआ था उनके विंड पाइप्स के साथ कि भाई तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है, देखो मेरा जो फूड पाइप है उसमें मैं खाना डालता हूँ, पानी डालता हूँ, हवा डालता हूँ, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम्हारे में ज़रा सा पानी क्या पड़ेगा, खांसने शुरू हो गया, तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
देखिए ये आर्ग्यूमेंट उसके विंड पाइप से शुरू हुआ। Can you imagine this man's imagination, right? ये अमित टंडन को लीजिए, उनने एक बार बोला था आजकल इतने बड़े बड़े फ़ोन आने लग गए हैं, ऐसा लगता है चप्पल लगाई हुई है, right?
<laughs> सही है।
Just observational, it can be about politics.
हम्म।
हम प्रकृति के बारे में, मेरे जोक्स होते हैं बलात्कार के बारे में मैं जोक्स कर सकती हूँ।
हम्म।
मेरे पास, मेरे को चैलेंज भी किया था एक जर्नलिस्ट ने कि आप, आपकी हिम्मत कैसे हुई बलात्कार पे जोक्स बनाने के लिए, and you think it's funny.
हम्म।
मैंने कहा मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि मैं आपको हंसा सकती हूँ।
हम्म।
सो, मेरे लिए कॉमेडी एक टूल है, एक औज़ार है जिस जी, और वही टॉपिक्स जो हम समाज में कहने से डरते हैं या कतराते हैं, वो मैं डिस्कस करती हूँ एक बार।
अपनी बात को कहने का भी।
जैसे मैं दिल्ली के मर्दों के बारे में एक सेट करती हूँ कि किस प्रकार से वो लड़कियों को देखते हैं, मतलब एक सलीका होता है और वो सलीका वो सारा मर्यादा पार करके वो ऐसे देखते हैं जैसे कभी लड़की देखी नहीं पहले, राइट।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
तो ये मैं शो कर रही थी दिल्ली में और एक बुज़ुर्ग मुसलमान मर्द आए थे मेरे पास, उनने कहा कि ये जो आप कह रहे हैं जिस प्रकार के दिल, से दिल्ली के मर्द औरतों को देखते हैं, आ, मैं मानता हूँ कि मैं देखता हूँ, मैं दादा हूँ, मेरी लड़की है, मेरी बच्ची की भी अपनी बच्ची है, मैं मानता हूँ आज तक मैं लड़कियों को ऐसा ही देखता हूँ और खुदा कसम कल से ना करूँगा।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
So I use comedy as
As a tool
to change, to create change. ये कॉमेडियन का हमारा रोल ये होता है कि समाज को एक आईना दिखाना कि आप ऐसे देखते हैं और इस अंदाज से हम दिखाते हैं कि आप खुद हंसेंगे अपने आप पे और कहेंगे बस मैं ये आज से बदल रहा हूँ।
सही बात। बदल रहा हूँ। अच्छा, आप एथलीट भी हैं और आप इस समय भी तैयारी में जुटी हुई हैं आयरन मैन चैलेंज की।
जी।
अ, तो ये जो एथलीट वाला रोग है ये कहाँ से लगा और <laughs> कैसे आप फिटनेस फ्रीक बन गई?
ये बचपन से ही था मेरे को। मैं, मैं मेरा एक जब मैं पैदा हुई थी तो मेरे कान में इन्फेक्शन था, तो मेरे को कुड़कुड़ बेबी बुलाते थे क्योंकि मैं रो नहीं पाती थी, दर्द रहता था पर ज़ोर से रोती दर्द होता था और भी।
हम्म। अच्छा, हाँ।
तो मैंने सेटल कर दिया कि भाई ज़्यादा भी नहीं रोना है, कम भी नहीं रोना है, कू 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 करके रोना है।
हम्म।
तो मेरे को कुड़कुड़ बेबी बुलाते थे।
हम्म।
तीन साल की उम्र में मैंने ऐसे करके बताया अपनी मम्मा पापा को कि ये दर्द है, तो एक साल लगा ये इन्फेक्शन साफ़ करने के लिए। उसके बाद मम्मा ने कहा तुम शुरू ही दौड़ना, और फिर कभी नहीं रुकी।
हम्म।
मैं स्कूल में दौड़ती थी, कई बार जो वैन हमें स्कूल ले जाती थी, मैं वैन को बीच में कनॉट प्लेस में रुका के मैं कहती तुम जाओ, मैं दौड़ के स्कूल आ जाऊँगी।
हम्म।
तो ऐसा था कि मैं दौड़ के दौड़ के हर चीज़ करती थी। मम्मा भी कहती थी जाओ दौड़ो ही करो, दौड़ो, जितना जहाँ चल सकती हूँ वहाँ दौड़ो।
ठीक है। हम्म।
तो वो भी चाहती थी कि हर चीज़ में जो भी मैं करूँ उसमें मेरे को सपोर्ट करें। पापा भी, पतंग उड़ानी है पतंगबाजी करो लड़कों के साथ, पेड़ पे चढ़ना है पेड़ पे चढ़ो, लड़कों को मारना है मारो।
हम्म। अच्छा।
तो यही था। हाँ, तो
तो ये आयरन मैन चैलेंज जो है ये तो काफ़ी मुश्किल है, जिसमें तैराकी भी है और वो भी समंदर में आपको तैरना है, आपको अ, साइकिल भी चलानी है बहुत दूर तक और आपको दौड़ना भी है।
जी। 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 साइकिलिंग जी और जी जी, ये चैलेंज है तो ट्रायथलॉन होता है, जैसे मैराथन एक होता है, ट्रायथलॉन तीन होता है स्पोर्ट्स।
क्या है ये चैलेंज? अच्छा। हम्म।
तो स्विमिंग, साइकिलिंग और रनिंग। और ये आयरन, उसे ट्रायथलॉन के चार होते हैं स्तर, उसमें चौथा जो सबसे मुश्किल वाला है is the iron man, जिसमें तीन दशमलव आठ किलोमीटर तैराकी होती है समुद्र में, एक सौ अस्सी किलोमीटर साइकिलिंग और बयानवे किलोमीटर दौड़ना, इसे फुल मैराथन।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये होता है सत्रह घंटे के अंदर अंदर हमें करना होता है। तो।
क्यों किया ये बात, ये बहुत दिलचस्प है। किसी अमरीकी या यूरोपियन या ऑस्ट्रेलियन से कहो कि मैं आयरन मैन करने वाली हूँ तो उनका एक ही जवाब रहेगा, वाओ।
हम्म।
आप किसी भारतीय से बोलिए कि मैं ये करने वाली हूँ तो उनका एक ही जवाब रहेगा, वाई, क्यों कर रहे हो, तुम्हारी तुम्हारी परेशानियाँ कम है क्या तुम्हारी ज़िंदगी में, तुम इतना इतना जोखिम वाला काम कर रही हो।
<laughs> क्यों क्यों? हम्म।
क्या है कि बहुत कठिन है ये, और it has to be worthy of me कि मैं अंदर में एक जायंट हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं हर चीज़ जो करती हूँ वो जायंट के हिसाब से करती हूँ, बहुत बड़ी चीज़ें करती हूँ। और जो, जो ये जर्नी मैंने शुरू की, इसमें नौ घंटे, नौ नौ महीने ट्रेनिंग होती है, एक हफ्ते में दस से सोलह घंटा ट्रेनिंग होती है। तो ये जो जर्नी शुरू की है, ये जर्नी मेरे बाहर की दौड़ने की नहीं है, ये मेरे अंदर की है, अपने आप को जानने के लिए कि मैं कौन हूँ, मैं कैसी हूँ। जैसे हमें चार बजे या पाँच बजे सुबह उठना होता है, चाहे बारिश हो, चाहे गर्मी हो, चाहे आपका डिप्रेशन हुआ हो, चाहे आप बीमार से लग रहे हो, आपको उठ के करना पड़ेगा। आप देखें तो ये कई मायने में एक माँ होने से ज़्यादा अलग नहीं है, परे नहीं है, क्योंकि माँ को भी सुबह उठ के अपने बच्चे का देखना है, चाहे माँ खुद अब तितर बितर हो, खुद उसकी वो खुश हो ना हो, पैसे हो ना हो, वो हमेशा बच्चे की सोचेगी।
हम्म। बिल्कुल।
तो मैं जो करती हूँ वो उससे ज़्यादा कठिन तो नहीं है, बस अलग है।
तो ये तीन चैलेंज तो आप तीन चैलेंज कर चुकी हैं, अब आप फाइनल के लिए जा रही हैं, तो ये तैयारी इसकी इस समय आपकी ज़ोरों शोरों से चल रही है।
जी। जी, पूरा बैंड बजा हुआ है।
<laughs> चलिए और बात करेंगे, Vasu Primlani हमारे साथ हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और और जो मल्टी फैसेटेड उनकी पर्सनालिटी उसके बारे में जानेंगे। छोटे से ब्रेक के बाद आप देखते रहिए Tejasvini.
Now, the national news channel of India, live on your mobile phone. Get the news on the go. Watch top videos, get the latest news, and continuous news on your mobile phone. Download DD News app now. Visit the Android Play Store, search for DD News, download the app to your phone. Get the power of information at your fingertips. DD News. Only news, complete news.
Tejasvini में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हमारे साथ Vasu Primlani हैं, जिन्हें हाल ही में राष्ट्रपति ने नारी शक्ति सम्मान से भी सम्मानित किया है और उनकी पर्सनालिटी में चार चांद, पांच चांद, छह चांद, कई सारे चांद लगे हुए हैं। तो ये जो अवार्ड मिला है, कैसा फील हो रहा था उस वक्त? क्या लग रहा था कि हाँ आ, दुनिया जब मानती है, जानती है तो वाकई दिल को खुशी होती है और लगता है कि कुछ और करेंगे, बड़ा करेंगे कुछ।
हाँ, पर मैंने पहले पहला प्रश्न ये था, पर मुझे क्यों? क्योंकि इतनी हज़ारों औरतें हैं भारत में जिनने इतना काम किया हुआ है सबके लिए।
हम्म।
मेरा पहला प्रश्न था वाई मी, राइट, मुझे क्यों चुना?
तो उनने बोला था कि जब आपको नॉमिनेट करे थे तो सिलेक्शन कमेटी ने भी यही सवाल उठाया था कि वाई Vasu Primlani, तो उनने कहा था ये है, ये नारी शक्ति ही है, ये ये नारी और ये शक्ति, हाँ ठूस ठूस, हाँ भरी हुई ये है।
हम्म। <laughs> भरी पड़ी है, कूट कूट के भरी हुई है।
मतलब ट्रेनिंग के लिए टोयोटा इनोवा 800 किलो की गाड़ी को धक्का लगाते हैं 600 600 मीटर थोड़ा सा अप हिल के ग्रेडियंट में, ये पूरी नारी शक्ति है, ऐसा बोला था। पर ये भी था, लोग पूछ रहे थे कि जब ये राष्ट्रपति जी आपको ये अवार्ड देंगे उसके बाद आपका क्या, आप क्या करेंगे?
हम्म।
मैंने कहा भाई हाँ, एक हाथ से हम लेंगे, दूसरा हाथ आगे करेंगे कि हमें एक दूसरा पुरस्कार भी दो।
हाँ।
तो उन्होंने पूछा भाई क्यों? मैंने कहा देखिए हमें थोड़ा पहले बताया था कि आपको एक पुरस्कार मिलेगा और ये भी बोला था कि आप किसी को बताना मत।
हाँ। अच्छा।
अब देखिए मैं किसी को नहीं बता पाई और मेरे अंदर मैं क्या बताऊँ कैसे मैंने ये राज राज करके रखा है, औरत हूँ आफ्टर ऑल, राज राज करके रखा, किसी को नहीं बताया।
हम्म।
इन दी एंड मुझसे सहा नहीं गया, मैं सबको बताई कि मेरे ना गुड न्यूज़ है और उनने कहा क्या है, मैंने कहा बता नहीं सकती पर मैं बता रही हूँ कि गुड न्यूज़ है तो सेलिब्रेट आप कर सकते हैं।
<laughs> क्या बात।
तो नहीं बताने का मेरे को एक दूसरा
एक और एक और पुरस्कार चाहिए। अच्छा ये बताइए कि आप तो एक अच्छी एनवायरनमेंटलिस्ट हैं, आप एनिमल लवर हैं, तो इसके लिए कहाँ से वक्त निकालती हैं और क्या कुछ करती हैं अपनी प्रकृति को बचाने के लिए?
जी। तो ये है कि हम प्रकृति के प्रकृति के बगैर कुछ नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
हमारा जो हमारा काम है, हमारा खाना है, रहन सहन है, सारा का सारा पूर्ण तरह धरती से आता है।
हम्म।
और अगर आप धरती को नहीं देखेंगे तो आपका कुछ नहीं रहेगा कल को।
हम्म।
जैसे जब हम छोटे थे तो किताब में लिखा होता है चेरापूंजी चेरापूंजी is the wettest, हाँ वो आज सही नहीं है, वो नहीं होती है।
हम्म। सबसे ज़्यादा बारिश होती है। हाँ। हाँ।
लेक तांगानाइका अफ्रीका की सबसे लंबी लेक थी, वो लेक ही नहीं है अब।
हम्म।
तो ये और ये हॉडर एंड साउटर बैंक वो फिशिंग में होता था, वो सारी चली गई।
हम्म।
अब मैं काम करती थी यूएस में रेस्टोरेंट्स के साथ और इंडिया में होटल्स के साथ कि आपका ये ईंधन कैसे बचाना है, पानी कैसे बचाना है, सॉलिड वेस्ट जैसे कूड़े में डाल देते हैं, हम कूड़े में नहीं डालते, हम उसका कंपोस्ट कर देते हैं या रिसाइकलिंग कर देते हैं कि यहाँ तक कि निन्यानवे प्रतिशत आपका कूड़े में नहीं जाता, बस एक प्रतिशत जाता है, राइट।
हम्म। अच्छा।
और उसमें से पैसे बचाती हूँ। तो मेरे बिजनेस जो मेरे साथ काम करते हैं उनके उनके मैं एक दशमलव पाँच अरब मिलियन डॉलर्स उनके मैंने बचाए प्रकृति बचाने के द्वारा।
अच्छा।
तो मेरा ये सिस्टम ये था कि अगर मैं दस आदमियों के सामने खड़ा करूं और उनसे पूछूं आप प्रकृति के लिए के, के बारे में केयर करते हैं, तो शायद छः लोग हाँ बोलें, और उनमें से अगर मैं पूछूं आपको पैसे देने पड़ेंगे उसके लिए, तो शायद एक या दो आदमी हाँ बोले।
हम्म।
तो मैंने ऐसा सिस्टम क्रिएट किया, तो मैंने दस लोगों को सामने खड़े किया और मैंने कहा आप में से पैसा कौन बचाना चाहता है,
अच्छा।
तो दस के दस हाँ।
ज़ाहिर है।
अब मैंने, क्योंकि मैंने उसका एंड रिजल्ट एनवायरमेंटलिज्म नहीं किया, एंड रिजल्ट है पैसा बचाना।
हम्म। चीज़ को बदल दिया, ट्वीक कर दिया थोड़ा।
मैं थोड़ा बदल दिया जी, मैंने प्रोसेस बदल दी।
हाँ।
तो ऐसा मैंने सिस्टम बनाया कि आप अच्छा काम करेंगे तो आपका पैसा इमीडिएटली बचेगा, और वो मैंने क्वांटिफाई किया, सीधा उनके बिल्स में दिखाया है। ऐसा नहीं कि भाई लोग सोचते हैं कि प्रकृति बचाना कोई उल्लू, कोई चीता, कोई बाघ को बचाना नहीं, या अपना पानी, अपनी हवा बचाने की बात है, अपनी ज़िंदगी, अपने बच्चों की ज़िंदगी।
हाँ।
देखिए यहाँ पे दिल्ली में आस्थमा केसेस कितने होते हैं, बच्चों के होते हैं, बड़ों को, बड़ों, बूढ़ों को होते हैं, राइट। और एम्स में जो इमरजेंसी केसेस आते हैं उसमें मेरे ख्याल से नब्बे प्रतिशत प्रदूषण की वजह से, राइट।
बिल्कुल सही कह रहे हैं जी,
तो हमने अगर अपनी ज़िंदगी बचानी है, आई I mean mean, कौन कौन आदमी है जो जिस थाली में खाता है उसी में छेद करता है, कौन आदमी है, राइट।
उसी में छेद करेगा, बिल्कुल ठीक,
पर हमने ऐसा सिस्टम क्रिएट किया जहाँ पे कुछ भी करते जा रहे हैं, सोचते नहीं हैं, वेस्टेज हो रहा है, कल को पानी नहीं रहेगा। पंजाब में देखिए क्या हाल है, वो आ, किसान वो खेती की वजह से वो सारा अंडरग्राउंड से पैसा, वो पानी निकाल रहे हैं, पाँच किलोमीटर दूर, पाँच किलोमीटर अंदर पानी, तो इतना उनका वो वाटर टेबल उतना कम हो गया है, फिर भी ऐसे ही चले जा रहे हैं, राइट।
बिल्कुल।
चाइना में एक कहावत है कि अगर आप जिस जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं वो नहीं बदलेंगे तो लाइकली वहीं पे आप एंड अप होएंगे जहां आप जा रहे हैं। हम लोग एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन की तरफ जा रहे हैं, अगर हम अपना ये रास्ता नहीं बदलें तो वहीं पे पहुंचेंगे हम।
रास्ता नहीं बदलेंगे जी, वहीं पे पहुंचेंगे। अ, वासु, हम जानते हैं कि आप ऐसे लोगों को भी मुफ्त में सर्विस देती हैं, ख़ासतौर से दिल्ली में और शायद मुंबई में, या अ, ज, ज, जो ऐसे बच्चों के माँ बाप हैं जो कि स्पेशल नीड्स रखते हैं या जो रेप सर्वाइवर्स हैं, उनको आप देते हैं।
जी।
तो ये, ये जो कॉन्सेप्ट है, इस पे कितना समय दे पाती हैं आप और कैसे, कैसे आपने ये सब, ये, ये थेरेपी आपने कहाँ से सीखी?
जी। जी। जी, इसको सोमैटिक थेरेपी कहते हैं, जैसे सैन फ्रांसिस्को में सीखी थी मैंने।
हम्म,
आ, तो ये एक शब्द है psychosomatic, right.
hmm,
Psycho means psychological, soma means body.
हम्म,
तो क्या है कि बॉडी में ट्रॉमा थोड़ा एकत्रित हो जाता है, आ, क्यों कहते हैं body has a mind of its own, ठीक है।
हम्म,
तो जैसे आपको एक मैं उदाहरण के तौर पे बताऊं, जैसे एक कोई आ, महिला है जिनको सांप से डर लगता है, तो वो टीवी में देखेंगी और यूं बौखला जाएंगी, सांप दिख गया, राइट।
हम्म,
पर दिमाग से तो समझ सकती हैं सांप है नहीं, राइट, है नहीं, उनको काट नहीं सकता, डस नहीं सकता, जो भी है कुछ नहीं कर सकता, पर उनके बॉडी में पूरा एक ऐसी प्रक्रिया हो गई है पैनिक की कि वो चिल्लाने लगेंगी, राइट।
हाँ, हाँ, हम्म, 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 हम्म,
तो ऐसा हमने देखा है जो लोग ज़्यादा स्ट्रेस से जाते हैं, ट्रॉमा से जाते हैं, जैसे एक माँ जिसका जिसके बच्चे का देहांत हो गया हो, एक माँ जिसका बच्चा एडीएचडी हो, जो बच्चा खुद जिसका एडीएचडी है, बच्चा खुद जिसका ऑटिज़्म है, एक लड़की और एक लड़का जिसके साथ बलात्कार किया हो, यौन हुआ हो, यौन शोषण हुआ हो, तो इनमें बहुत सारा गुस्सा, डिप्रेशन और गिल्ट, शेम, और ये सब रहता है सालों तक। और ये बच्चा बड़े होके सुसाइड करने की कोशिश करेगा। ये बच्चा अगर देखिए एक जैसे छोटा लड़का है, उसके सामने उसके पिता ने उसकी माँ को मारा, वो बड़ा होके मोस्ट लाइकली अपनी पत्नी को मारेगा, राइट।
बिल्कुल।
तो ये एक साइकिल बन जाता है फिर वायलेंस का। कोई भी क्रिमिनोलॉजिस्ट, साइकोलॉजिस्ट आपको ये बता देगा। तो ये जो ट्रॉमा है जाके हड्डियों में बस जाता है, क्योंकि हमारा रिब केज का ये जॉब रहता है कि हमारे जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, जो हमारे फेफड़े हैं, हमारा दिल है, उसको इम्पैक्ट से बचाना, उसको हार्म से बचाना। उसका ये भी जॉब होता है कि जब इमोशनल हार्म अंदर जाता है तो अगर हम उसे नहीं निकालें तो वो डिजीज़ के फॉर्म में बन जाता है, राइट। मेंटल डिजीज़ और फिजिकल डिजीज़, कैंसर, फाइब्रोमाइल्जिया, काफ़ी मेडिकल डिजीज़ हैं। इनफैक्ट मेडिकल कम्युनिटी विश्वास करती है कि most diseases are because of psychological harm.
और ये तनाव लगातार ज़िंदगियों में बढ़ रहा है, ज़ाहिर है।
बढ़ रहा है और निकल नहीं रहा है, तो एकत्रित होता जाता है।
निकल नहीं रहा।
जैसे बायो एक्यूमुलेट होते हैं fats in the food chain, वैसे ये ट्रॉमा हमारी बॉडी में बढ़ता जा रहा है।
या बढ़ता जाए। लेकिन वासु, आपने अपनी ज़िंदगी को जैसा बनाया हुआ उसमें तो आपको वक्त ही नहीं है, और हम जानते हैं कि आप रॉक क्लाइंबिंग भी करती हैं और आप रशियन बैले डांस भी करती हैं, तो ये इतना सारी चीज़ें आप कैसे मैनेज करती हैं?
जी जी जी।
एक दिन में 24 घंटे ही होते हैं।
हाँ, मेरे को लोगों ने कहा हुआ है कि आप एक शरीर में कुछ पांच लोग हो, राइट। उसको अंग्रेजी में स्किज़ोफ्रेनिक भी बोलते हैं।
हाँ।
बट uh, ये खास करके सोमैटिक थेरेपी ये ज़िंदगी और मौत का सवाल है।
हम्म।
uh, जो औरतें और आदमी मेरे पास आते हैं वो they are the last leg, so they उनके लिए मैं कभी भी कुछ भी किसी भी समय आके उन उनकी देखभाल करूँगी और ये निकाल दूँगी परमानेंटली, ये टेम्प्रेरी सोल्यूशन नहीं है।
हम्म। हम्म। तो इतनी सारी चीज़ें तो मैंने गिनवा दी, कुछ एक आध रह गई हो तो वो भी बता दीजिए।
तो हाँ जी, मैं निटिंग करती हूँ <laughs> और थोड़ा गाना वाना गा लेते हैं और पैर वैर अच्छे दबा लेती हूँ, मसाज, एथलीट हैं तो अच्छे से दवाई दवाई, खाना बना लेती हूँ अच्छा से।
और अच्छा, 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 जैसे क्या ख़ास चीज़ आप बनाती हैं?
हाँ, वेरी गुड। हाँ, मैं वियतनामीज़ खाना अच्छा बनाती हूँ, वियतनामीज़, थाई, थोड़ा इंटरनेशनल, क्योंकि यूएस में पली बड़ी हूँ तो वहाँ के आ, खाने वगैरह।
क्या बात! हाँ, हाँ। ज़ायके आपको ज़्यादा पसंद है और?
हाँ, और मैं बिज़नेस स्कूल में पढ़ाती हूँ और लास्ट ये आईआईटी दिल्ली में थोड़ी क्लासेस की थी, तो ये सब।
हम्म। हम्म। तो दिन को कैसे आप बांटती हैं?
um, हमारी ट्रेनिंग जो सुबह होती है चार बजे की, उसकी प्रिपरेशन रात को शुरू हो जाती है। तो हमको सोना होता है, फिर वो चार बजे उठना होता है, फिर वो साइकिलिंग होती है या रनिंग होती है, फिर स्विमिंग होती है, फिर आके खाना होता है, फिर थोड़ा सोना होता है।
फिर उठ के खाना होता है। दिन में चार चार घर मतलब?
कुछ घर भी होता है इसमें थोड़ा बहुत, इसमें थोड़ा घर भी होता है क्या? मतलब आपका अपना परिवार, उसके लिए समय।
नहीं, उसके लिए ये हमारे कहावत है, अगर आप ट्रायथलीट हैं और आपके जो निजी रिश्ते हैं वो बने हुए हैं तो आप ट्रेन नहीं कर रहे हैं ठीक से।
अच्छा, उसकी पहली शर्त यही है कि ना हो।
हाँ, एक हाँ हाँ, क्योंकि एग्जैक्टली, क्योंकि ओलंपिक एक एथलीट थी, उन कपल से मैंने एक बात की थी तो उनने कहा था कि भाई हमारा तो रिश्ता टूटने को रहा।
हम्म। अच्छा,
हाँ, पर इतनी ट्रेनिंग करनी पड़ती है और किसी चीज़ के लिए समय नहीं रहता है।
क्या बात। बहुत सारे अवार्ड्स आपको दुनिया भर से मिले हैं, और अवार्ड्स चाहिए आपको?
जी। जी, अब मैं, मेरे को ये मैंने एक बोला था कि हम इस प्रकार के लोग हैं जो मैं कर रही हूँ, चाहे आप मेरे को इसके लिए अवार्ड दो, चाहे मेरे सर पे ईंटा मारो, काम तो मैं वही करूँगी, राइट।
हम्म। हम्म।
तो जो दूसरा लोग करते हैं वो मेरा, वो I am not concerned.
हम्म।
मेरा कंसर्न है मैं, मैं जो कर रही हूँ अपना काम वो मैं करूँ। आप क्या सोचते हैं मेरे बारे में, चाहे इसे अच्छा मानते हैं या बुरा मानते हैं, इससे मेरा कोई नहीं।
लेना देना नहीं है। अच्छा, ये बताइए क्या चीज़ छूट गई है जो आप चाहती हैं अभी करना?
हाँ, मेरे को स्कल्पचर करना है, आर्ट करना है, जो मैंने थोड़ा छूट गया है मेरे को। और
और, और ज़िंदगी में कोई बड़ा सपना?
आ, मेरे को आयरन मैन करना है, ये वो ये काफ़ी बड़ा होगा एक्चुअली, आयरन मैन करेंगे। और किताबें लिखनी है मेरे को, तीन चार किताबें, मैं कभी स्क्रिप्ट भी लिख रही हूँ मूवी की, तो वो सब है।
हम्म।
तो एक एक हमारा एक एक गोल एट अ टाइम होता है, हमारा एक एक साल एट अ टाइम नहीं होता, एक एक गोल एट अ टाइम। ये गोल हो जाए फिर आगे देखेंगे।
तो हमें उम्मीद है कि आप अपने गोल्स को ऐसे ही पार करती रहेंगी और नए-नए गोल्स आप बनाती रहेंगी। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। ज़िंदगी में आप जो सपना देखें, जिन ऊंचाइयों पर आप जाना चाहें, आप ज़रूर वहां पहुंचें। बहुत बहुत शुक्रिया Vasu Primlani हमसे बात करने के लिए, धन्यवाद आपका।
Thank you.
तो ये थी हमारी आज की Tejasvini Vasu Primlani। अगले हफ्ते एक नई Tejasvini से आपकी मुलाकात कराएंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।